दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं बहुत ही आसान झटपट बनने वाले एकदम नए नाश्ते की Recipe, जिसे हम घर में रखे सामान से बनाएंगे और इसमें आपको पिज्ज़ा और बर्गर दोनों का टेस्ट मिलेगा। ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी, क्रंची और अंदर से सॉफ्ट होते हैं और बहुत कम तेल में बन जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ चार मीडियम साइज के उबले आलू ली है। आलूओं को छीलने के बाद इनको अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा, उसके बाद इन्हें मैश करिएगा तो आलू गीले नहीं होंगे। आलूओं को मैश करने के लिए मैंने मैशर ली है। गिलास से या हाथों से भी आलूओं को मैश करके ले सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा इनमें आलूओं के बड़े टुकड़े ना रहें। आलूओं को मैंने मैश कर ली है। अब इसमें हम कुछ सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर, टमाटर के बीज को हमने निकाल ली है। एक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। सब्जियों में आपके पास जो सब्जियां हो वो ले सकते हैं। पत्ता गोभी, गाजर भी डाल सकते हैं, पर सब्जियों को बारीक काट कर लीजिएगा। आधा छोटा चम्मच मैंने काली मिर्च पाउडर डाली है। एक छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और एक छोटा चम्मच नमक। यहाँ पर आप गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डाल सकते हैं। चाट मसाला पाउडर ले सकते हैं। इससे नाश्ते का टेस्ट थोड़ा चेंज हो जाएगा। और नाश्ते में पिज्ज़ा का टेस्ट देना हो तो एक चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग, पिज़्ज़ा हर्ब्स या इटालियन सीजनिंग डाल सकते हैं, जो आपके पास उपलब्ध हो। एक चम्मच मैंने पिज़्ज़ा पास्ता सॉस ली है। इससे नाश्ते में बहुत ही अच्छा चटपटा टेस्ट आएगा। दोनों में से कोई एक भी ले सकते हैं। अब बाइंडिंग के लिए यहाँ पर मैंने ली है आधा कप गेहूं का आटा। आटे की जगह सूजी, मैदा, बेसन कुछ भी ले सकते हैं, पर आटा मैंने इसलिए ली है क्योंकि ये सभी के घरों में होता है। अब नाश्ते में पिज्ज़ा का टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ पर दो चीज़ क्यूब्स ली है। इसे ग्रेट कर लेंगे। चीज़ का फ्लेवर बच्चों को बहुत पसंद आता है। वैसे आप इसके बिना भी बना सकते हैं या इसकी जगह पनीर भी ले सकते हैं, बस टेस्ट में फ़र्क आ जाएगा। तो दोनों चीज़ क्यूब्स को मैंने कद्दूकस कर ली है। अब नाश्ते को फूला फूला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ली है। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, हो तो ज़रूर डालिएगा। इससे नाश्ता अंदर से पिज्ज़ा जैसा सॉफ्ट बनता है। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनका एक डो बना लेंगे। और दोस्तों, अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा।
तो देखिए, सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है और ये हाथों में चिपक रहे हैं, थोड़े गीले लग रहे हैं, तो हम इसमें दो बड़ा चम्मच सूजी डाल रहे हैं। इससे नाश्ता हमारा और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और देखिए, इस डो को हमें ना तो ज़्यादा टाइट रखना है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। ज़्यादा गीला हो रहा हो तो थोड़ा सा सूजी या आटा और डाल दीजिएगा और इस तरह से मुलायम आटा गूंथ कर तैयार कर लीजिएगा। अब हाथों को मैंने अच्छे से धुल ली है और इन पर थोड़ा सा तेल लगा लिया है, जिससे कि आटा चिपके नहीं। अब थोड़ा सा डो हाथ में लेंगे और इनको रोल करके इनकी लोई बना लेंगे। और देखिए, इनकी साइज़ मैंने रोटी के आटे से थोड़ी बड़ी रखी है और इतने आटे में लगभग आठ से नौ लोइयां बनकर तैयार हो गई हैं। अब एक लोई लेंगे, इसे हाथों के बीच में रखेंगे और इसे इस तरह से चपटा कर लेंगे। चौकोर लंबा जिस शेप में चाहें आप इनको बना सकते हैं। मैंने इन्हें मिनी पिज़्ज़ा का शेप दिया है और आधा इंच मोटा रखा है। और इनको फ्राई करने के लिए मैंने गैस पर पैन रखी है। इसमें एक से दो चम्मच तेल डालेंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे। आप चाहें तो इस नाश्ते को तवे पर भी बना सकते हैं। कम तेल में भी ये क्रिस्पी फ्राई हो जाते हैं। इन्हें डालते समय गैस का फ्लेम लो और मीडियम के बीच में रखिएगा और इस तरह से एक एक पीसेस को हम पैन में डाल देंगे और दोनों तरफ से इनको अच्छे से पकाएंगे। धीरे धीरे हम इनको लो मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे, जिससे कि ये अंदर तक अच्छे से कुक हो जाएं। और देखिए, इनके ऊपर कितना अच्छा सा कलर आ गया है। आलू और चीज़ की वजह से इन पर बढ़िया सा कलर आ जाता है और ये एकदम क्रिस्पी बनते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। इनको हमने दोनों तरफ से सेक ली है और इनको सेकने में सात से आठ मिनट का समय लगा है। और देखिए, ये बाहर से एकदम क्रिस्पी होते हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो इनको हम एक एक करके टिश्यू पेपर पर निकालेंगे, जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल भी निकल जाए और बाकी बचे नाश्ते को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। इस तरह से मैंने सारे नाश्ते को फ्राई कर ली है। इनको आप गर्मा-गर्म केचप के साथ या धनिया की चटनी के साथ सर्व करिए, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इन्हें बच्चों के टिफिन में दे सकते हैं, शाम की Snacks में ले सकते हैं। कम समय में कम सामान में बन जाता है और बनाने में बहुत ही आसान है। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आता है। तो चलिए हम इन्हें तोड़कर दिखाते हैं। ये अंदर से अच्छे से पके हुए हैं और बाहर से एकदम क्रिस्पी। तो दोस्तों, फटाफट से आप भी इस नाश्ते को बनाइए, सबको खिलाइए। और Recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और रोज़ नई Recipe देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।